हेलो मेरे प्यारे बच्चों, आपने कहावत तो सुनी होगी, करत करत अभ्यास के जरमती होत सुजान, रसरी आवत जात ते सिल पर परत निशान। इसका मतलब यह है बच्चों कि आप लगातार मेहनत करते रहोगे तो आपके अंदर भी कोई भी टैलेंट आ सकता है। जिस तरीके से रस्सी जो है एक, अ, वेल के अंदर जो बहुत ही सख्त मटेरियल से बना होता है उसके अंदर भी निशान छोड़ जाता है अगर बार-बार उसमें से पानी निकालते हो। तो आप बस इस सीरीज़ में जो लेवल अप सीरीज़ है एडवांस के लिए, इस पे आप लगे रहो, मेरे साथ जुड़े रहो और हर रोज़ अगर 3-4 प्रॉब्लम करते जाते हो मेरे साथ तो सोचो आप एक साल में कितना ज़्यादा डेवलप कर जाओगे। So this is for all 11th graders जो अभी 10th से 11th में गए हैं, वो बच्चे जो रिपीट कर रहे हैं उनके लिए भी बच-, अच्छा है, और 12th वाले इसको लास्ट में रिवीजन की तरह, अ, देख सकते हैं। तो ये क्वेश्चन मैंने टेलीग्राम ग्रुप पे शेयर किया था। टेलीग्राम ग्रुप अगर आपने ज्वाइन नहीं किया तो please join it, V underscore वैप, that is the Telegram I D. और यहाँ पे, आ, मैं पुलकित सर काफ़ी एक्टिव हैं, बात करते रहते हैं, आप लोगों से मोटिवेट करते रहते हैं और, आ, इस तरीके के बहुत सारे प्रॉब्लम शेयर करते रहते हैं आपके साथ। तो देखो ये प्रॉब्लम, आ, थोड़ा सा इंटरेस्टिंग है and I will be taking interesting problems and try to find out unique solutions. आप लोग भी मुझे शेयर करते रहना यूनिक solutions. अ, तो यहाँ पे दिया हुआ है कार ए और कार बी जो है एक दूसरे के पीछे जा रहे हैं और car A is moving in a straight line. ठीक है, कार ए जो है एक स्ट्रेट लाइन में मूव कर रहा है और कार बी पहले एक कर्व ट्रैक पे मूव कर रहा है और फिर स्ट्रेट लाइन हो जाएगा। कंडीशन दी हुई है कि इनिशियल कार स्पीड जो है 10 मीटर पर सेकेंड है और it is accelerating at 1 metre per second square, अ, जब तक कि उसकी स्पीड जो है कार ए के बराबर नहीं हो जाती है। तो बढ़िया है। अब इसमें क्या पूछा है, स्टेडी स्टेट पूछा है कार ए का कार बी पे। आपको भी समझ में आ रहा है कि जब स्पीड सेम हो जाएगी सेम रोड पे तो इनके बीच का डिस्टेंस हमेशा ही सेम रहेगा। तो ये कार ए है, ये कार बी है, इनके बीच का जो डिस्टेंस है हमेशा ही सेम रहेगा और, अ, वही डिस्टेंस आपको निकालना है। तो सबसे पहला जो कंडीशन दिया हुआ है वो हम लिख लेते हैं। लिखा हुआ है कि वेलोसिटी ऑफ कार बी, ये फॉर्मूला तो आपको पता है क्योंकि कांस्टेंट एक्सेलरेशन है, तो u प्लस ए टी हम लगा देंगे तो उससे टाइम आ जाएगा कि कितने टाइम के बाद 30 मीटर पर सेकेंड हुआ है। तो ये सिंपली इसको अप्लाई करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहाँ पे solution will be time will be equal to this 30 minus 10 V B minus U, मतलब final velocity minus initial velocity upon acceleration जो दिया हुआ है 1। तो ये टाइम हो गया 20 second. Okay, so time will be equal to 20 second. तो ये तो आ गया कि किस टाइम पे, अ, ये बी जो है 30 मीटर पर सेकेंड अटेन कर लेगा। अब उतने देर में कार ए ने क्या डिस्टेंस ट्रेवल किया भाई, कार ए जो कांस्टेंट स्पीड से जा रहा है इसका डिस्टेंस निकाल सकता हूं मैं। इसने 30 मीटर पर सेकेंड इंटू 20 जो कि 600 मीटर है, इतना डिस्टेंस ट्रेवल किया है कार ए ने। ओके, नाउ इसी टाइम में कार बी ने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया है? कार बी ने जो डिस्टेंस ट्रैवल किया है वो हो जाएगा, पहले तो ये एक्सेलरेट कर रहा है तो कांस्टेंट एक्सेलरेशन है, तो मैं इसमें इक्वेशन लगा सकता हूँ। So U T plus half A T square, so ten into T plus half into one acceleration into T square which is 400। तो ये यहाँ से यहाँ कैंसिल हो गया, ये 200, 200 प्लस 200, 400 मीटर। तो कार बी ने उतने ही टाइम में 400 मीटर ट्रैवल किया है। अब यहाँ तक तो मोस्टली बच्चे कर लेते हैं। इसके बाद जो कैच है ना वो ये है कि आप देखो स्टेडी स्टेट में पहले कार सी के बियॉन्ड कितना डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा है, ठीक है, क्योंकि ये जब कर्व पे मूव कर रहा है उस समय ये यहाँ से कर रहा है, आ, ये आगे जा रहा है, तो सी के बियॉन्ड, सी खुद भी 100 मीटर है। यहां से देखो जो कार ए स्टार्ट कर रहा है, जहां से हम ऑब्जर्वेशन स्टार्ट कर रहे हैं, यहां से इस ये जो डिस्टेंस है 100 मीटर है। तो डिस्टेंस ट्रेवल्ड बाय, मैं यहां लिख लेता हूं, distance travelled by car A beyond C, ये कितना हो जाएगा? ये हो जाएगा 600 minus 100 which is equal to 500 metre. अब पूछोगे सर ये क्यों किया, अभी बताता हूं मैं। अब कार बी ने क्या किया, कार बी बियॉन्ड सी, देखो सी के बियॉन्ड दोनों स्ट्रेट लाइन में है इसलिए हम निकाल रहे हैं, राइट। उससे पहले ये कर्व में था और ये स्ट्रेट लाइन में था, तो दोनों सेम लीनियर डायरेक्शन में नहीं थे इसलिए अलग-अलग निकाल रहे हैं। तो इसने कितना ट्रैवल किया, तो मैं ये कह सकता हूं ये पूरा सर्कल जो होता है वो टू पाई आर होता है और ये 1/4 है, तो टू पाई आर, आ, ये माइनस हो जाएगा टू फाइव हंड्रेड। हम यहाँ पे क्या करेंगे, हम 400 में से क्या माइनस कर देंगे, 400 में से हम माइनस कर देंगे two pi R upon, upon क्या 4, because it is 1/4 of a circle. तो 400 minus 2 into 3.14 into radius is 100 by 4, ये हो जाएगा, चलो इसको ऐसे कर लेते हैं 2, और ये हो जाएगा 2 से 1.57, तो ये हो जाएगा 157, ठीक है। इसलिए हम 100 को नहीं कैंसिल कर रहे थे पहले, तो 2 से 2 को कैंसिल किया, फिर ये 157 हो गया, and this will be equal to, this will be equal to 400 minus 157, 400 से 157 को माइनस करोगे तो कितना हो जाएगा 243, यही होना चाहिए 243 मीटर। चेक कर लेना calculations, but that is not that important. तो इसका मतलब ये हो गया कि कार, बी जो है सी के बियॉन्ड इतना डिस्टेंस ट्रैवल करता है और कार ए जो है सी के बियॉन्ड 500 मीटर डिस्टेंस ट्रैवल करता है। तो इन दोनों के बीच में जो गैप रहेगा वो यही गैप रहेगा 500 minus four two forty three, 500 minus two forty three, this will be the gap. क्योंकि ये जब यहाँ पे आप देखो ये एक्स्ट्रा डिस्टेंस ट्रैवल कर रहा था और उसके बाद सी के बियॉन्ड जो है इतना डिस्टेंस 243 इस टाइम में, किस टाइम में जब उसकी स्पीड 20 हो जाती तब तक इसने एक्स्ट्रा डिस्टेंस जो स्ट्रेट लाइन में ट्रैवल किया वो 243 है, और इसने कितना डिस्टेंस ट्रैवल किया सी के बियॉन्ड 500 मीटर किया, और इसीलिए इन दोनों के बीच में जो गैप रहेगा वो ये 500 माइनस 243 रहेगा, which is 257 metre. This is the gap which A will have with B. I hope सबको समझ में आ गया हो क्यों कर रहे हैं ये वाला स्टेप। ये स्टेप मैक्सिमम लोग मिस कर जाते हैं और ये it can come as a integer type question in JEE advance, because JEE advance कोई बहुत डिफिकल्ट क्वेश्चन तो करता नहीं है, वो आपको थोड़ा सा कॉम्प्लिकेटेड कुछ ऐसे स्टेप्स दे देगा जो आप मिस कर जाओगे एग्जाम के कंडीशन या स्ट्रेस में। तो therefore this becomes an interesting problem from JEE advance perspective. तो जिन्होंने भी आंसर ये निकाला है 257, please mark it, give me a thumbs up और नीचे कमेंट बॉक्स में भी लिख लो। नाउ इसी क्वेश्चन को और इंटरेस्टिंग बना देते हैं। इस क्वेश्चन को इंटरेस्टिंग बनाने के लिए अगर मैं बोलता हूं कि कार बी जो है ये फॉलोइंग एक्सेलरेशन, मतलब अब एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं है, पहले टी वन टाइम तक एक्सेलरेशन कांस्टेंट है, बट टी वन से लेके टी टू जो कि 5 सेकेंड है उसमें एक्सेलरेशन कांस्टेंट नहीं है। तो मैं आपको क्या करूंगा, इस सवाल का या इस प्रॉब्लम का मैं स्टेप्स बताऊंगा, आपको खुद सॉल्व करना है अपने होमवर्क की तरह। तो सबसे पहला स्टेप क्या होगा, और मुझे आंसर भी बताना है। तो सबसे पहला स्टेप तो ये हो जाएगा क्लियरली, जैसे हमने उसमें भी किया था कि टाइम निकाल लेंगे। तो area under this curve, area under AT, ये तो सिंपल है, area under acceleration time graph, ये क्या देता है, change in velocity, change in velocity. So now अगर मैं एटी ग्राफ का एरिया निकालूंगा वो कितना हो जाएगा, एटी ग्राफ का एरिया हो जाएगा इस रेक्टेंगल का area 1 into T one plus यहाँ पे आ जाएगा 1 into T one plus half into base which is 5 into perpendicular distance which is 1। तो ये यहाँ पे आ, ये तो ये basically T one plus T one plus five, ये इस तरीके से आ जाएगा।
T one plus five by two. Okay, now change in velocity, change in velocity क्या होता है, v final minus v initial. तो यहाँ पे इस जगह पे अगर आपको ये निकालना है कि v final minus v initial ये कितना हो जाएगा, तो आपको पता है कि टोटल जो यहाँ पे इनिशियल वेलोसिटी थी, मतलब इस कार की इस पूरे स्टार्टिंग में, वो क्या थी, 10, और फाइनली कितना हो जाएगा, 30। तो ये आपको पता है this is equal to 20, and from here you will get 20। So you will get what, T one plus 2.5 is equal to 20 and therefore T1 is equal to 17.5 second. So ये T1 आ गया, T2 भी आ जाएगा। So T2 भी आप निकाल लोगे, T2 हो जाएगा 22.5, uh, सेकेंड, ठीक है, क्योंकि T1 में आप 5 ऐड कर दोगे, इसमें 5 ऐड कर दोगे, T2 आ जाएगा। तो आपने सबसे पहला स्टेप तो कर लिया कि आपने क्या निकाल लिया, आपने, uh, टाइम निकाल लिया T1 और T2। Okay, तो टोटल टाइम देख रहे हो, पिछले वाले केस में अगर वो कांस्टेंट एक्सेलरेशन था तो 20 सेकेंड आया था, यहाँ पे 22.5 सेकेंड आया है। Now second step becomes very critical. यहाँ पे आप डायरेक्टली इक्वेशन ऑफ मोशन नहीं अप्लाई कर सकते हो। क्यों नहीं अप्लाई कर सकते हो equation of motion? Because acceleration is not constant for the entire motion. और यहाँ से ये वाला जो यहाँ जब कांस्टेंट एक्सेलरेशन था यहाँ आप अप्लाई कर सकते हो, बट इस वाले केस में जो कि, अ, ऑरेंज से मार्क कर देता हूं, इस केस में आप, अ, इक्वेशन ऑफ मोशन नहीं अप्लाई कर सकते हो। तो अब यहाँ पे क्या करेंगे, how will we solve this particular portion. तो first, and I am writing the step, आपको सॉल्व करना है। फर्स्ट मुझे acceleration as a function of time निकालना है, और वो कैसे निकालेंगे, फॉर टी वन से लेके टी टू कंडीशन तक मुझे एक्सेलरेशन फंक्शन ऑफ टाइम है। तो ये स्ट्रेट लाइन दिया हुआ है, स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन लिख सकते हो, और अगर स्ट्रेट लाइन का इक्वेशन लिख सकते हो, आपको स्लोप किसी भी टाइम पे फॉर अ पर्टिकुलर टाइम, कोई भी एक टाइम चूज कर लो और उस पे आप एक्सेलरेशन का फंक्शन लिख दो as a function of time. जब ये लिख दोगे तो क्या है, dv by dt is equal to a, because acceleration is a function of time, और यहां से velocity as a function of time आएगा। So velocity as a function of time निकाल लोगे आप। सो दिस इज इंपॉर्टेंट। अब इसको डायरेक्टली सॉल्व मत कर लेना for T one and T two, आपको फंक्शन ऑफ टाइम निकालना है। Now the third step is, एक बार ये आ गया तो आप डिस्टेंस भी निकाल लोगे। Distance is equal to, uh, dv, uh, यहाँ पे क्या दिया हुआ है, ds by dt, ये हो जाएगा v into dt आ जाएगा, ठीक है। dv by dt जिस तरीके से एक्सेलरेशन था उसी तरीके से ds by dt जो होता है v होता है, एंड डिस्प्लेसमेंट आ जाएगा for t1 and t2। तो यहाँ से v dt आ जाएगा, और यहाँ से आप डिस्टेंस निकाल सकते हैं for t1 to t2। T1 भी पता है आपको, t2 भी पता है। So this distance will be calculated. और टोटल डिस्टेंस क्या हो जाएगा, total distance by car B, total distance by car B will be equal to S one. S one क्या था? एस वन था ये वाला एरिया एस वन, ये तो कांस्टेंट, अ, जब एक्सेलरेशन से मूव कर रहा था, और S two is when it is moving with, uh, changing acceleration. तो आप ये एस वन और एस टू ये कैलकुलेट कर लोगे। तो जब आपने ये कैलकुलेट कर लिया S one and S two, तो क्वेश्चन अब फिर आसान हो जाता है। आपको टोटल डिस्टेंस कार बी का आ गया, कार ए का भी टोटल डिस्टेंस आ जाएगा, क्योंकि टाइम तो आपको पता है टोटल टाइम इज 22.5। तो car A is moving with a constant acceleration पिछले वाले केस की तरह, तो कार ए का आप कैलकुलेट कर लोगे total distance, and then question becomes very easy. जैसे हमने किया था कि कार ए का टोटल डिस्टेंस आ गया, ये तो आपको आ जाएगा it is velocity of A into total time which is T two, ये टोटल टाइम था, तो ये आप निकाल लोगे। एस बी आपने निकाल लिया है, जब ये दोनों निकाल लिया है तो बियॉन्ड सी आपको ये यहां से आ जाएगा S one plus S two, तो बियॉन्ड सी कितना मूव करता है ये निकालना है, तो ये भी आप निकाल लोगे। And that is how you will solve the question. Please submit the answer, ये लिख देता हूं आंसर इन कमेंट, ठीक है, आंसर इन कमेंट बॉक्स, ठीक है, आप ये करो।